नवस्कार दोस्तों राशिक एनुसार जानिये विपरित परिस्थितियों में किस हद तक जूज सकते हैं आप जोदिश शास्तर के नुसार प्रतेक व्यक्ति अपनी राशिक प्रकृति के आधार पर ही इस समाज में खुद की बुनियाद रख पाता है कुछ राशियां शान्त या इस्थाई प्रकृति की होती हैं तो कुछ में विपरित परिस्थितियों में से जुजने की अध्भूत छमता होती है वहीं कुछ परिस्थितियों के अनुसार खुद को हर परिस्थिति में ठाल लेती हैं वास्तिविक्ता तो यह है कि आप अपनी राशी के असर को बदल नहीं सकते लेकिन इसके स्वभाव को बहतर तरीके से समझ कर अपने जीवन की दिशा, किसी चीज को देखने के प्रती अपना नजरिया, लोगों के प्रती अपने संबंध सहज जरूर कर सकते हैं। जोतिव शास्त्र में 12 राशियां आती हैं और ये सभी 12 राशियां मुख्य रूप से 3 आधार्भूत गुणों के अंतरगत आती हैं। इन 3 गुणों में यह तै किया जा सकता है कि आप कितने संघर से पूर्ण हैं और दुनिया को किस नजरिये से देखते हैं। इसके अलावा और इससे आप यह भी जान सकते हैं कि किस राशिय के जातक के साथ आपका स्वाभाव मिल सकता है। ये तीन अधार्भूत गुण इस प्रकार हैं। पहला व्यक्ति के व्यवाहार में स्थाईतु या ठहराव। दूसरा जो परिस्तिति के अनुसार अपना स्वाभाव बद करता है। जिने निश्चय या स्थाई गुण या गुण मुख्य रूप से व्रिश, सिह, व्रिश्चिक और कुमराश्य वाले के जातकों के स्वाभाव में शामिल होता है। इस राश्य के लोग इस्थिरता के साथ अपनी उर्जा बनाये रखते हैं। इन्हें अपने फै खुद पर अत्याधिक विश्वास होने के कारण इन्हें दूसरों का नजरिया समझने में दिक्कत होती है। और कई बार तो ये दूसरों का नजरिया समझना ही नहीं चाहते। इनके इस स्वाभाव के कारण बुरे हालातों में इन्हें लोगों को समझने और विपरित प् चमता के कारण राशी चक्र में ये राशियां सबसे अधिक योग्य और अनुकुल समझी जाती है ये परिस्तिती माहौल या लोगों के स्वभाव के अनुरुप खुद को ढालने में सक्षम होते हैं इन राशियों के जाता खुले विचारों वाले होते हैं और लोगों के अनुसार खुद को ढाल लेना या विपरित स्वभाव के लोगों के बीच भी फिट होने की कोशिश करना इन जातकों की खास खुबी होती है बुनियादी या मौलिक गुण मेश, कर्क, तुला और मकर इन सभी चार राशियों के जातकों में मौलिकता का खास गुण होता है ये नमिन उर्जा का निर्मान करते हैं ऐसे लोग हमेशा कुछ नया करने की चाहत रखते हैं और इनका यह स्वभाव दूसरों को भी प्रेणा देता है इस स्वभाव के कारण ये जातक विपरित प्रसितियों से निपटने के लिए हमेशा नई राह तलासते हैं इनकी एक यह भी है कि ये बुरे हालातों में भी अपने दोस्तों की मदद करने की पूरी कोशिश करते हैं और अच्छे दोस्त साबित होते हैं हलाकि इनका यह स्वभाव इन्हें आशावादी बनाता है पर कई बार जब वास्तों में मुसीबतों का सामना करना पड़ता है तो इनकी योजना उतनी असरदार भी नहीं रहती नैने विचारों के कारण ये अंतहिन संभावनों के बारे में बात कर सकते हैं पर उन्हें जमीनी स्तर पर लागू करना अलग बात है ये वैसे तो दूसरों को प्रेडित करते हैं लेकिन अगर कोई दूसरा इनकी सोच पर सवाल पूज सकते हैं मित्रों वास्तु टिप्स और चोदिश शास्तर से सम्मंधित जानकारियों के लिए हमारे इस यूटुब चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें जय मातदी मित्रों